जी हेलो दोस्तों, मैं हूं Qamar Cheema और उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, जिस तरह के आप देख रहे हैं मेरे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर हामिद बशानी साहब। बैरिस्टर साहब, सबसे पहले तो आपके वक्त का बहुत शुक्रिया सर।
आपका शुक्रिया जनाब, thank you.
अब बैरिस्टर साहब, एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट ये हुई है कि जो जी ट्वेंटी का इजलास बाली में हुआ, जो समिट हुई, तो उसमें एक बड़ी अनप्रेसिडेंटेड चीज़ नज़र आई। मैंने कहा आप, क्योंकि ये आपके मुल्क कनाडा के रिलेटेड है, तो प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो जो हैं उन्होंने उनको इन कैमरा जो है वो चाइनीज़ शी जिनपिंग ने, Chinese president Xi Jinping ने डांट दिया और कहा कि जो हम आम पब, जो प्राइवेट में डिस्कस करते हैं वो मीडिया को पता चल जाता है। और इस तरह लग रहा था कि जिस तरह एक ग्रेट पावर या बड़ी ताकत का जो लीडर है वो एक वेस्टर्न मिड साइज पावर को जो है वो डांट रहा है। आ, तो इसको इंटरनेशनल मीडिया ने तो बड़ा सीरियस लिया पूरी दुनिया में, हालांकि वो ट्रांसलेटर बीच में इन्वॉल्व थे और जस्टिन ट्रूडो ने अपनी उसमें एक्सप्लेनेशन भी दी है, बात भी की है कि हमारे क्योंकि डेमोक्रेसी एंड ऑल that. आप कैसे देखते हैं जस्टिन ट्रूडो को ये चाइनीज़ president का डांटना, इसको कैसे देखा जाएगा और पर्टिकुलरली कनाडा में इसको कैसे देखा जा रहा है?
देखें जी, ये वाकई बहुत ही सीरियस किस्म का इश्यू है और बहुत सारे लोगों के लिए ये बड़ा एक शॉकिंग और डिस्टर्बिंग इवेंट है जो सामने आया है। और इसको कनाडा समेत पूरी दुनिया में जहाँ कहीं भी लोग बिलीव करते हैं डेमोक्रेसी पे, वो इसको इस नज़र से देख रहे हैं कि ये एक डायलॉग था बिटवीन डिक्टेटरशिप एंड डेमोक्रेसी। और ये जो आपने लफ्ज़ डांट इस्तेमाल की ना, ये डिक्टेटरशिप की डांट थी एक डेमोक्रेसी को। और कनाडा जो है वो कोई इतना छोटा मुल्क नहीं किसी भी एतबार से, ज़ाहिर है जी सेवन का मेंबर है, इकोनॉमी के हवाले से मिलिटरीली भी कनाडा का अपना एक ह्यूमैनिटेरियन रोल है इंटरनेशनली। तो ये बात नहीं कि ये उसका छोटा होने की वजह से, लेकिन ये प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो को बड़ी एक क्रेडिट जाता है कि उन्होंने जो बर वक्त और जो मुनासिब तरीन जवाब एक ऐसे फोरम पे, एक ऐसी जगह पे दिया जा सकता था, वो उन्होंने दिया। बुनियादी तौर पे अगर आप इसको नटशेल में डालें तो ये क्या बनेगा कि एक डिक्टेटर की ख्वाहिश है कि दुनिया में आप जो कुछ जो सीक्रेटिव जो सीक्रेट पॉलिटिक्स है, जो कि बुनियादी तौर पे कॉन्फ्लिक्ट है जिसका डेमोक्रेसी के साथ, ओपननेस के साथ, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के साथ, फ्रीडम ऑफ थॉट के साथ, उसको प्रमोट करने और प्रोटेक्ट करने की जो एक लंबी ख्वाहिश है, पुरानी ख्वाहिश है, उसका इज़हार था ये। अब जो भी वो इशू था, ज़ाहिर है पूरा इशू तो नहीं है कि हम उसको डिस्कस करें कि उसमें दुरुस्त कौन है या गलत कौन है, लेकिन प्रिंसिपल ये कि किसी भी डेमोक्रेसी में जो फंक्शनल डेमोक्रेसी है उसमें लोगों से, अवाम से चीज़ों को छुपाना, सीक्रेट रखना का मतलब ये है कि आप कोई काम ऐसा कर रहे हैं जो आप अवाम का सामना करने या मीडिया का सामना करने की पोजीशन में नहीं है। सिंपली बात है, इसमें कोई अब ये दलीलें देंगे कि नहीं जी, वो मुल्कों के दरमियान बड़े-बड़े इश्यूज़ होते हैं, उनका सीक्रेट रखना ज़रूरी होता है। तो ये इश्यूज़ जो होते हैं वो ज़ाहिर है कनाडा का काम कोई सिर्फ सीक्रेट लीक करना नहीं है, ज़ाहिर है बेशुमार इश्यूज़ हैं जो कनाडा ने सीक्रेट रखे, जो इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में हैं, लेकिन जो ज़रूरी हैं, जिनकी वजह से कैनेडियन लीडरशिप को ख्वाह वो कोई हो, उसको ये यकीन हो कि ये कनाडा के अवाम के इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ नहीं है इसका छुपाना। और आप जो है वो इन वो क्या कहते हैं कि वो डेमोक्रेसी के तौर पे आप किसी डिक्टेटरशिप के साथ किसी कंस्पिरेसी का हिस्सा तो नहीं बन रहे कि जनाब हम छुपा देते हैं, आप ऐसे करें। अब ज़ाहिर है कि ये चीज़ जो है वो बड़ी इम्पोर्टेंट थी। तो जो उन्होंने जवाब दिया कि भाई कनाडा में तो हम ऐसा ही करते हैं और ये रवैया हम जारी रखेंगे, चूँकि ज़ाहिर है एक डेमोक्रेसी है, बल्कि उनको कहना चाहिए था कि हम इसको मज़ीद थोड़ा-सा जो है वो बढ़ाएँगे, फ़रोग़ देंगे इसको, चूँकि ये हमारी वैल्यूज़ हैं। एक चीज़ तो ये थी dialogue between democracy and dictatorship, और दूसरा ये वैल्यूज़ का क्वेश्चन है, जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है। ये कोई सिर्फ वेस्टर्न वैल्यूज़ नहीं है। जो लोग बार-बार ये बात रिपीट करते हैं, मुझे उनसे बड़ा इख्तिलाफ़ है कि जी वेस्टर्न वैल्यू या ईस्टर्न वैल्यू, ये जो वैल्यू है ना फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की वैल्यू और अवाम को एतमाद में लेने की वैल्यू, ये एक यूनिवर्सल वैल्यू है, जो सदियों से जिसके लिए इंसान लड़ता आया है, ईस्ट में, वेस्ट में, नॉर्थ में, साउथ में। ये किसी एक पोल का या किसी एक कॉन्टिनेंट का इश्यू नहीं है, ये यूनिवर्सल वैल्यू है। तो उसमें ये ज़रूरी होता है कि अवाम जो है वो अगर पार्टिसिपेट करते हैं आपके हर अच्छे और बुरे में, टैक्स पे करते हैं, जंगें लड़ते हैं, सारे मामलात में दुख दर्द में आगे आगे होते हैं, तो डिसीजन मेकिंग में भी ये अवाम को बिल्कुल ही एक तरफ रख देना, उनको गद्दारों की तरह ट्रीट करने वाली बात है कि उन्होंने कोई बात सुन ली तो पता नहीं क्या हो जाएगा। ये ऐसे मुल्कों में पॉसिबल है जहाँ पे डिक्टेटरशिप है और जहाँ पे इंसान की जो कदर मन जो मंज़िलत है और जो अहमियत है वो ज़ाहिर है कि हुक्मरानों के नज़दीक नहीं। अब शी जिनपिंग का आप रवैया देखें पहले, और मैं आपको इसकी बहुत सारी चीज़ें बताता हूँ कि अब वो जो pakistan वाला हिमालय से ऊपर और समुद्र से नीचे वाला जो गहरे वाला रिश्ता है उसको ज़रा देख लें। He was talking to Prime Minister Trudeau. Canada जो है जी सेवन मुल्क है, one of the best economy है। दुनिया भर में जो सीडा कैनेडियन इंटरनेशनल एड एजेंसी का आप रोल देख लें, जंगों में रोल देख लें, हर तरीके से one of the best country जो है अगर आप टॉप पे नहीं तो one of the best country जो है आप उसको रख सकते हैं। और अगर उसमें इतनी जुर्रत और हिम्मत है कि वो कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर के साथ इस तरीके से, और जो सिर्फ महज़ Canada one of the best वाली बात नहीं, one of the most popular leaders अगर आप गुज़श्ता पाँच सात सालों में इंटरनेशनल ओपिनियन में देखेंगे तो वो जनाब ट्रूडो साहब उसमें आएंगे हर एतबार से। और मैंने खुद अपनी आंखों से लोगों को इंग्लैंड में, europe में, बहुत सारे मुल्कों में देखा कि अगर मैंने कहीं जिक्र किया कि मैं कैनेडियन हूँ या कनाडा से आया हूँ तो पैसा एकदम जो है वो पहली बात यही करेंगे कि Trudeau is a nice man. तो ये तो मुझे लगता है कि उन्होंने जानबूझ के तो जो है एक <laughs> काम करने की कोशिश की है कि जो पूरा एक western popular most popular leader और वैल्यू दोनों को बयक वक्त अटैक की है। और इससे ये सबक जो हमें मिलता है कि ये जो pakistan का जो हिमालय से बुलंद और समुद्र से गहरा रिश्ता चीन के साथ है, can you imagine के शहबाज शरीफ और imrankhan जैसे लोगों से ये कैसे ट्रीट करते होंगे? यानी look at the guy who he treated this person, he has nothing to do with चीन के बगैर कनाडा जिंदा रह सकता है और भी ज़्यादा बेहतर तरीके से जिंदा रह सकता है। तो उसको अगर आप इस तरीके से ट्रीट कर सकते हैं तो इसका मतलब ये जो हमारे दो रोज हवाई जहाज पे चढ़ के बीजिंग गए होते हैं, तो कहते हैं जी हमने वहां पे पता नहीं कितने बड़े तीर मार के आ गए।
<laughs>
इनकी इनको तो मुझे लगता है कि वो कम्युनिस्ट पार्टी का वो जो सेकंड सेक्रेटरी या डेप्यूटी सेक्रेटरी होता है वो इनको इस तरह गालियां देता होगा। वो ये एक बहुत बड़ा साइन है कि दुनिया में जो पॉलिटिकल जो रीअलाइनमेंट हो रही है और उसमें अगर डेमोक्रेटिक क्रेटिक फोर्सेस पीछे चली जाती हैं और इस तरह के डिक्टेटर्स आगे आ गए तो ये दुनिया एक बिल्कुल मुख्तलिफ किस्म की जगह बन जाएगी रहने के लिए। उसमें ये बात लोगों को याद रखनी चाहिए। और यही बात हम जो है वो सेवेंटी नाइन में जब सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ा मुक़द्दस किस्म का जो है वो कैंप बन रहा था, तो हम यही बात कर रहे थे कि सोवियत यूनियन से आपको इख्तिलाफ है या आपको हमदर्दी, ये बहस नहीं, बहस ये है कि ये एक बैलेंस ऑफ पावर है और इस बैलेंस ऑफ पावर की वजह से दुनिया जो है ना वो बहुत सारी चीज़ें जो हैं उनको स्मूथली चला रही है।
हम्म हम्म
और अगर आपने ये काम कर दिया तो आप देखेंगे, और वो आपने देखा उसके बाद अगले बीस पच्चीस सालों में आपने देखा कि अफगानिस्तान में क्या हुआ, इराक में क्या हुआ, लीबिया, ये सारी अरब स्प्रिंग, ये सारी कहानियाँ कहाँ कहाँ पे हुई। तो बिल्कुल इसी तरह मैं ये कहता हूँ कि ये जो रोज़ बीजिंग गए होते हैं हिमालय से भी ऊपर ले जाने के लिए रिश्ते को, इन लोगों के लिए ये बहुत बड़ा एक सिग्नल है। और ये कहते हैं जी चीन हमारी ये मदद कर देगा, और वो वो जिस तरीके से इनको डिक्टेट करते होंगे। अब वो कहता क्या है जी, प्री कंडीशंस पहले चलें इस पे बहस कर लें कि आप चीन के फार्मूले को फॉलो करेंगे या नहीं, इन चीज़ें सीक्रेट अगर नहीं रखेंगे तो that means there is no dialogue. यही बात तो है ना उसकी बात से जो निकलती है। तो मैं समझता हूँ कि ये एक है, और इसका एक और इम्पॉर्टेंट पहलू ये है कि pakistan जैसे मुल्कों के लिए आ, मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी अलार्मिंग बात है कि ये जिस तरीके से चीन इनको डील कर रहा होगा या करेगा इन फ्यूचर में, कि अगर चीन की आपने एक ज़रा भर इशारा आबरू को किसी तरीके से वायलेट करने की कोशिश की तो ये देख लें, ये देख लें।
नहीं नहीं साहब, मैं आपकी इस बात से तो एग्री करता हूँ कि पाकिस्तानी लीडरशिप को वो किस तरह एज ए जूनियर पार्टनर या एज एन एम्प्लॉय मेरा ख्याल है डील कर रहे होंगे। ये जो भागे भागे चीन भाग जाते हैं हमारे लीडरशिप, वो सदर जरदारी साहब होते थे, वो हर उन्होंने पता नहीं कोई पचास दौरे चीन के किए, कभी किसी शहर में चले जाते थे, कभी किसी स्टेट में चले जाते थे, और हर दफ़ा बीजिंग नहीं जाते थे, लेकिन वो बस ये कि फ़ायदे उठाने के लिए एंड ऑल that. हमें तो ज़ाहिर बात है एज ए जूनियर पार्टनर और पता नहीं थर्ड वर्ल्ड कंट्री वो ट्रीट करते हैं, इसमें तो I can not agree more with you. लेकिन एक बात बताएं बेस साहब, ये जो Chinese president Xi Jinping ने किया है, क्या उनके नज़दीक उन्होंने वेस्ट में एक रिलेटिवली स्मॉलर कंट्री को पकड़ा है जिसको कई दफ़ा वेस्टर्न ममालिक भी दबा देते हैं, कई दफ़ा अमेरिका कनाडा को दबाता रहता है। सो, उन्होंने जैसे कहते हैं ना to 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 target the soft belly, मतलब एक कमजोर, I am talking of relatively, कि किसी एक को पकड़ के give a message to others, give a signals to other. एक है डेमोक्रेसी क्या है, एक है अथॉरिटेरियन स्ट्रक्चर क्या है। वो डेमोक्रेसी सारी बात है, सारी जी सेवन में देख लें, या then Chinese जो है वो they are obviously authoritarian है। एक तो ये बताएं कि क्या उन्होंने रिलेटिवली इस तरह के एक ऐसा मुल्क जिसको कई दफ़ा अमेरिका भी अपनी मर्जी से कनाडा को शायद चला लेता होगा, और दूसरा इसमें ये बताएं कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर मोदी नरेंद्र मोदी के साथ उसने क्यों नहीं किया, जिसके साथ उसका पचास हजार मसले हैं, जिसके साथ उसकी फौजें हैं, ठीक है, जिसके साथ उसके मसले हैं, बॉर्डर है, उसके साथ तो बड़ी खुशगपियां मारी, ठीक है, लेकिन और वो जो टू एक्सचेंज the pleasantries हो गई, pakistan का तो केस ही कोई नहीं है। लेकिन आप नहीं समझते कि वेस्टर्न ममालिक में एक छोटा उन्होंने पकड़ा है कि जैसे अदर इसको बाकी अमेरिका भी कई दफ़ा शायद ऐसे ट्रीट कर लेता होगा, और इसी तरह उन्होंने कभी इंडियन प्राइम मिनिस्टर को तो ऐसे कुछ नहीं हुआ, उसकी तो कोई खबर नहीं आई। आप इस एंगल को कैसे देखते हैं?
नहीं, मैं तो इसको इस तरह देखता हूँ कि उन्होंने जी ये डायरेक्ट जो है वो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका पे अटैक किया है। ये दुरुस्त है कि कनाडा रिलेटिवली एक छोटा मुल्क है, लेकिन ये इसकी वजह नहीं है, चूँकि बुनियादी तौर पे इस वक्त ग्लोब पे जो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का सबसे करीब तरीन अलाई है वो कनाडा है और रहा है हिस्टोरिकली मुख्तलिफ मामलात में। इससे ज़्यादा जो है वो कोई दो मुल्कों के दरमियान ताल्लुक नहीं है जो अमेरिका और कनाडा के दरमियान ताल्लुक है। तो इस हिसाब से अगर आप देखें तो इनके इंटरनल इश्यूज कभी हो सकते हैं कि कभी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ने कनाडा को कोई ऐसी बात कही हो, जिसका मैं आपको कई मिसालें दे सकता हूं कि जिसमें कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर्स ने ओपनली पब्लिकली बहुत दफ़ा जो है उसका बहुत सख्त किस्म का जवाब दिया है, जिसमें कि ये खुद ट्रूडो साहब के जो वालिद साहब is the best example मैं आपको देता हूँ। अब ये नहीं कि कनाडा कोई जो है वो एक तरह की एक कॉलोनी या इस तरह का मुल्क है, बल्कि ये इक्वल रिलेशनशिप वाली बात जो है उसमें प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो जो इनके वालिद साहब थे, उन्होंने क्यूबा के साथ जो ओपनिंग की थी उस वक्त जो है कोल्ड वार अपने उरूज पे थी और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की ये क्लियर रेड लाइन थी कि कोई मुल्क जो है जो कम्युनिस्ट ब्लॉक के साथ कोई ताल्लुक रखेगा, हमारा उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं। ताल्लुक क्या रखेगा जी, हमारी जंग में शरीक नहीं होगा, पूरे तरीके से बंदूक उठा के अगले मोर्चे पे नहीं लड़ेगा, हमारा उससे कोई ताल्लुक नहीं। तो उस वक्त उसने जो है पाबंदी लगा दी थी मुकम्मल तौर पे नॉर्थ अमेरिका से लातिन अमेरिका के ताल्लुकात के हवाले से कोई ना फ्लाइट जा सकती थी, ना कोई किसी किस्म का वो वास्ता ही नहीं था। तो उस वक्त कनाडा ने ओपन बाकायदा जो है वो ट्रेड और टूरिज्म और कहीं ऐसे प्रोजेक्ट जो हैं वो शुरू किए कास्त्रो के साथ, जो कि एक बहुत बड़ी बात थी। यानी उस वक्त तो एक बहुत बड़ी इसलिए थी कि उस वक्त दुनिया एक तरह के जुनून में मुब्तला थी, सोवियत वर्सेस जो अमेरिका। उसके बाद आप प्राइम मिनिस्टर जॉन क्रिश्चियन देखें कि उन्होंने वो जंग में शिरकत करने से साफ इनकार कर दिया था कि नहीं जी हम इसमें शामिल नहीं होते गल्फ वार में। क्लियरली ये बात नहीं है, कनाडा is a democracy और इस तरह की डेमोक्रेसी जहाँ पीछे मिलियंस ऑफ पीपल आपको खड़े हों, उसमें लोग नहीं डरते कि ये हम ये कर देंगे और ये बड़े हैं और हम छोटे हैं। और वैसे उस हिसाब से कनाडा छोटा किसी भी एतबार से नहीं है, रकबे के एतबार से दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क है रूस के बाद, आबादी भी रीजनेबल है और उसके पास बाकायदा एक जदीद टेक्नोलॉजी, न्यूक्लियर, एवरीथिंग जो है एक कंट्री है। ये मैं समझता हूँ कि उन्होंने जानबूझ के इसको किया यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका को, चूँकि वो कह नहीं सकते थे इसलिए उन्होंने एक मैसेज दिया। और इसको मैं आपको बता दूं कि ये जो गुफ्तगू का अगर आप तनाज़ुर देखें तो ये गुज़श्ता कई सालों से चीन और इस कनाडा के दरमियान जो सर्द मोरी और ये जो टेंशन चल रही है उसकी वजह भी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ही, क्योंकि उन्हीं के कहने पे उन्होंने एक चाइनीज़ एग्जीक्यूटिव यहाँ पे जो है उसको अरेस्ट किया था, जिसके जवाब में जो हमारे दो माइकल थे, जैसे प्रेस कहती है टू माइकल्स ऑफ कनाडा, जो उन्होंने अरेस्ट किए थे बीजिंग में। तो ये पूरी एक कहानी जो थी उसमें कनाडा का कोई बहुत बड़ा वजह नहीं थी, उसकी वजह यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका थी।
तो ये उन्होंने कंप्लीटली और क्लियरली जो है वो अटैक की है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका पे, चूँकि उसके करीब तरीन अलाई के आपके करीब तरीन दोस्त पे कोई अटैक करेगा तो ये आप पे जो है अटैक समझी जाएगी। और मैं समझता हूँ कि ये उन्होंने एक मैसेज दिया और ये मैसेज चीन बड़े अरसे से दे रहा है डिफरेंट तरीके से कि हम जो है अब नेक्स्ट स्टेप उठाने के लिए तैयार हैं इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में एज ए सुपर पावर, जो कि उनका राइट बनता है। इस पे हमें एतराज़ कभी नहीं रहा कि चीन जो है as a next super power क्यों कदम उठा रहा है, लेकिन इस पे हमें एतराज़ है not because of Canada या कोई इस तरीके से, because of the principal कि कोई भी सुपर पावर जो है वो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका वो ऐसे ही सुपर पावर नहीं बन गई थी कि हथियार उठा के तो हमला कर दिया था तो सुपर पावर बन गई। उसके पीछे एक पूरा जो है एक प्रोसेस है, उसके पीछे एथिक्स हैं, वैल्यूज हैं, उसके पीछे लोगों के आइडियल्स हैं, ये चीज़ें हैं। अब आप ये ये पूरी दुनिया में जो है आप चाइनीज निज़ाम तो नहीं ला सकते कि आप बात तक ना करें, मीडिया को जो है वो आप बंद कर दें और इस तरह की चीज़ें। तो मैं समझता हूँ कि ये मैसेज पूरे वेस्ट को भी है, लेकिन ज़्यादा टारगेटेड मैसेज आप इसको यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका को है।
बिल्कुल ठीक है। अच्छा सर, ये बताइएगा कि कनाडा की जो पुलिस है उसने ये कहा है कि जो चाइनीज ने सो कॉल्ड पुलिस स्टेशंस बीजे जो हैं वो बनाए हुए हैं कनाडा के अंदर, ये क्या स्टोरी है और ये क्या, इसको कैसे आप देखते हैं कि ये जो ट्रूडो कहता है कि चाइनीज एग्रेसिव गेम्स खेल रहे हैं और सुनने में आया कि इस तरह की जो जो चीज़ें हैं वो अमेरिका में भी हैं, so how does the Canadian people look this behaviour of the Chinese there?
वो देखें जी, वो तो china जो है वो एक controlled one of the highest जो है कंट्री है जिसके शहरी आज़ाद नहीं हैं, ख्वाह वो अपने मुल्क से बाहर ही क्यों ना हों अनफॉर्चुनेटली। तो इसमें ये कई अरसे से ये चीज़ें डिस्कस हो रही हैं कि नंबर एक china जो है वो उसके जो शहरी कहीं पे इंटीग्रेट होके किसी तरीके से लोकल पॉलिटिक्स में या लोकल इन्फ्लुएंस एक्सरसाइज करते हैं, उनको वो मजबूर कर रहे हैं चाइनीज़ इंटरेस्ट के लिए काम करने के लिए। उसमें सिर्फ डिप्लोमेसी से लेके ही नहीं बल्कि उसमें टेक्नोलॉजी की चोरी का जो मसलन इस स्कैंडल में अब जो चीज़ें डिस्कस हो रही हैं कि चीन ने जो है वो एक क्यूबेक की एक कंपनी जो थी उसकी जो है वो टेक्नोलॉजी का सवाल है। अब ये आज से बीस तीस साल पहले से ये चल रहा है कि यहाँ पे जितनी बड़ी बड़ी जो कंपनियां हैं जो टेक्नोलॉजी को डील कर रही हैं, वहाँ पे हज़ारों की तादाद में लोग काम कर रहे हैं। अगर आप वहाँ पे विजिट करने जाएं तो आप सामने देखेंगे कि जितने वर्कर्स हैं जो बीस बीस साल से काम कर रहे हैं, उनको दाखिल होते वक्त ये स्कैनर वाला काम तो नाइन वन वन के बाद का है ना, लेकिन मैं इससे दस साल पहले की बात करता हूँ। उनको उन फैक्ट्रियों में दाखिल होते वक़्त अ, स्कैन किया जाता था, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह नाइन वन वन के बाद और बाहर निकलते वक़्त। और उनको बाकायदा ओरिएंटेशन में बताया जाता था माज़रत करके कि हम आपकी इस तरीके की तलाशी इसलिए ले रहे हैं कि यहाँ से टेक्नोलॉजी चोरी हो रही है। और चीन जो है वो टेक्नोलॉजी इस तरह की एक चिप्स एक चीज़ उठा ली और उसको हंड्रेड परसेंट कॉपी करके तो अपनी बना के मार्केट में डाल रहा है, इसलिए हमें अपने आप को प्रोटेक्ट करना है। इसमें ये जो आई आई बी एम और ये सारे जो बड़े-बड़े यहाँ के टेक्नोलॉजी जायंट थे।
यस,
तो एक तो टेक्नोलॉजी, दूसरा इन्फ्लुएंस के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या कोई आदमी किसी ऐसी इन्फ्लुएंशियल पोस्ट पे है, तो उसको चीन मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल करके तो अपने मफ़ादात के लिए इस्तेमाल करता है। शहरियों को, जो आम शहरी हैं, जो किसी मकसद के लिए भी हो सकते हैं, तो इस हवाले से ये टेंशन गुज़श्ता ज़ाहिर है पंद्रह बीस साल से चल रही है, जो इस तरह की पावर अ, क्लैश इंटरनेशनली दो कंट्रीज़ के दरमियान है, उसका मज़हर है। तो लेकिन इसको भी एक अखलाकी लिमिट के अंदर होना चाहिए भाई, ये आज़ाद मुल्क हैं।
बिल्कुल सही।
आप ये नहीं आ सकते ले आके के आके कहें कि आप जो है वो मीडिया पे भी पाबंदी लगा दें और एक सीक्रेट किस्म की जिसके खिलाफ इंसान गुज़श्ता तीन सौ साल से लड़ रहा है, यही सीक्रेसी जो कि सिर्फ हुक्मरान तबक़ात के मफ़ादात को प्रोटेक्ट करने के लिए होती है।
हम्म। सर, एक छोटा सा सवाल रह गया और वो ये था कि why the Chinese don't treat Indians, Modi को जो है वो क्यों ट्रीट नहीं करते? आप क्या समझते हैं उनको? वो समझते हैं कि they are a military power, they are a nuclear power, या वो समझते हैं कि बड़े इंपोर्टर हैं, सौ बिलियन डॉलर की इंडियंस इंपोर्ट करते हैं, या कि वो समझते हैं कि इनके साथ तुम्हारी खुली दुश्मनी है तो we just can't deal with them that way?
नहीं, ये बात तो बड़ी सही सीधी है ना कि इंडियंस के साथ तो उनकी डायरेक्ट लड़ाई है। तो वो उनको कोई इधर-उधर से घुमा-फिरा के मैसेज जो है उनको डिलीवर करने की ज़रूरत ही नहीं है, चूँकि वो डायरेक्ट मैसेज डिलीवर कर रहे हैं। वो जो कुछ वो वादी गोलान वो उस वक़्त हुआ था, जो इस तरह की लड़ाई होती है तो उसमें ओपन एक्सचेंज होता है। तो उसके लिए तो कोई ये मैसेज जो है वो इस तरह की उसकी ज़रूरत नहीं है। एक दूसरी ये बात भी सही है कि इंडिया के साथ इस तरह के किसी एक्सचेंज का मतलब ये है कि आप अगला स्टेप लेना चाहते हैं टेंशन को इंटेंसिफाई करने के लिए, जो जंग की सूरत में भी चल सकती है और जंग की सूरत में अगर ये टर्न होती है, तो इस वक़्त इंडिया के लिए कोई जंग अफोर्ड करना इतना मुश्किल नहीं जितना चीन के लिए है, चूँकि चीन जो है वो एक क्रिटिकल जंक्चर पे आया हुआ है।
जहाँ पे उसने अपने आप को इंस्टॉल करना है एज़ ए सुपर पावर। तो उसके गले में अगर इंडिया जैसा कोई बहुत बड़ा मुल्क है, अगर पड़ जाए इस वक़्त, तो उसके पीछे ज़ाहिर है पूरी दुनिया जो है वो लाइन अप हो जाएगी और चीन के ये जो मंसूबे हैं, ये आइंदा बीस तीस सालों के लिए जो है वो पोस्टपोन्ड हो सकते हैं, जिसका कि इंडिया को वो नुकसान नहीं होगा, क्योंकि इंडिया के लिए इस कॉन्फ्लिक्ट में एक बहुत बड़ी इंटरनेशनल ओपिनियन और इंटरनेशनल जो मदद है, वो उसको दरपेश होगी। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि वो थोड़ा-सा डिफरेंट केस है और ज़ाहिर है कि वो इस तरह की जो है वो स सिचुएशन को अवॉइड कर रहे हैं। ये तो उन्होंने यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका को एक मैसेज दिया है जी सिंपल। तो ये टेंशन है ही उन्हीं के दरमियान, बुनियादी तौर पे कनाडा का इसमें उस तरह का रोल नहीं है।
हम्म बिल्कुल सही कह रहे हैं, कनाडा का उस तरह का रोल नहीं है and this could be a very, जिसे आपने कहा कि message for the Americans। Let's see इससे क्या होता है, क्या कोई ग्लोबल लीडरशिप इसको रिस्पॉन्ड करती है। उधर रशियंस ने वो एक वो जो मिसाइल हिट कर गया पोलैंड में, वो एक अलहदा टेंशन चल रही है and this is another diplomatic एक, एक कह लें कि क्राइसिस है ऑब्वियसली, और दोनों ही बड़े जो है वो चैलेंजिंग हैं। रशिया को तो वो सीधा सीधा एडवर्सरी कहते हैं और इनको वो अपना कॉम्पिटिटर कहते हैं। सो let's see इसमें आइंदा डिप्लोमेटिकली क्या होता है। Thank you very much, Barrister Ahmed Bashani sir, it was.
Thank you जनाब, thank you.